हाय बच्चों, कैसे हो आप लोग? तो लास्ट लेक्चर्स में हम लोग स्टडी कर रहे थे बेसिक कोर्स के बारे में, मतलब एनसीईआरटी स्टडी बेसिक बोर्ड के लिए। अभी हम लोग स्टडी कर रहे हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। ये आर्टिकल स्पेसिफिकली डिजाइंड है फॉर द कॉम्पिटेटिव एग्जाम, ये बेसिक में या स्कूल सिलेबस में कभी भी नहीं आएँगे। तो यहाँ पे आर्टिकल लिखा है फोर्स बिटवीन चार्जेस। आप बोलोगे सर फोर्स बिटवीन चार्जेस तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, जो हमने पहले पढ़ा था हम उससे थोड़ा सा डिफरेंट पढ़ने वाले हैं। आप इमेजिन करो हमारे पास दो चार्जेस हैं Q1 and Q2, एक दूसरे से आर सेपरेशन पे रखे हैं इन वैक्यूम। कोई हमसे बोले फोर्स का फॉर्मूला बताओ तो आप क्या बोलोगे, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. अगर हम इन दो चार्जेस को, सेम चार्जेस को एक दूसरे से आर सेपरेशन पे आ, रख दें, लेकिन अब की बार हम इनको रखें मीडियम में जिसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हो के के बराबर, हम के मान लेते हैं। तो यहाँ पे अब की बार फोर्स कितना आएगा, फोर्स आएगा now one upon four pi epsilon naught, साथ में आएगा K, and we'll have this Q one Q two upon R square. इसको हम एफ वी बोल देते हैं और इसको हम एफ एम बोल देते हैं। क्लियर? तो हमारे पास दो अलग अलग केसेस आ गए। आप बोलोगे सर ये हमने ऑलरेडी पढ़ा है, हम आज पढ़ने वाले हैं एक थर्ड केस। थर्ड केस में क्या होगा, दो चार्जेस के बीच का सेपरेशन आर के इक्वल होगा और इसके बीच में एक मीडियम फील्ड होगा और मीडियम की थिकनेस आएगी के के बराबर और डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट आएगा के के बराबर। थिकनेस दी हुई है, डाइलेक्ट्रिक दिया, लेकिन अब की बार हमारे पास पूरा का पूरा मीडियम फील्ड नहीं है, पार्शियली मीडियम फील्ड है। इस केस में अगर फोर्स आएगा एफ, तो जो एफ की वैल्यू आएगी, क्या लगता है अंदाजा लगाओ वो कितने के बराबर आएगी। तो हम क्या देख पा रहे हैं कि वैक्यूम में फोर्स सबसे ज्यादा आता है और मीडियम में सबसे कम आता है। ये वाला केस ना तो पूरी तरह से वैक्यूम है ना पूरी तरह से मीडियम है, इसलिए इस केस में जो फोर्स आएगा वो सबसे ज्यादा वाले फोर्स से थोड़ा सा कम आएगा और सबसे कम वाले से थोड़ा सा ज्यादा आएगा। आप बोलोगे सर कुछ भी नहीं समझ में आया, तो मैं आपको समझाता हूं। इस फोर्स की वैल्यू क्या आएगी, इस फोर्स की वैल्यू जो आएगी वो सबसे कम फोर्स कितना है बेटा, सबसे कम ये वाला है, तो ये वाला फोर्स इससे ज्यादा होगा, मतलब this should be more than F M and should be less than F V. So this should be the relation of force between two charges. जब मीडियम कैसा भरा है, पूरी तरह से भरा हुआ है कि पार्शियली फिल्ड है, पार्शियली फिल्ड है। अब हमें समझना है कि हम इसका आंसर कैसे कैलकुलेट करें। तो आंसर निकालने के लिए तुम ऐसे बोल सकते हो कि सर सपोज करो हमारे पास दो चार्जेस हैं Q one and Q two और इनके बीच में डायइलेक्ट्रिक भरा हुआ है, इनके बीच का सेपरेशन आर है। अब फोर्स निकालने के दो मेथड हैं, या तो हम पूरी लेंथ को वैक्यूम लेंथ मान सकते हैं या पूरी लेंथ को मीडियम लेंथ मान सकते हैं, बट सच ये है ना तो हम पूरे लेंथ को वैक्यूम मान पा रहे हैं ना मीडियम मान पा रहे हैं। तो ऐसे वाले केस में हम कन्वर्जन करते हैं। कन्वर्जन करने का मतलब हुआ इस आर्टिकल को हमने कुछ इस तरह से करना है कि ये कौन सी लेंथ है, ये मीडियम लेंथ है। अगर हम ये कन्वर्ट कर पाए कि this much medium length कितने वैक्यूम लेंथ के बराबर होगी, तो हम दोनों चार्जेस के बीच की मॉडिफाइड डिस्टेंस लिख सकते हैं। मैंने आपसे क्या बोला, अभी हमारे पास जो मीडियम है उसका थिकनेस कितना दिया हुआ है, टी। अगर हम किसी वजह से टी थिकनेस का मीडियम कन्वर्ट कर पाए वैक्यूम के केस में, तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि दोनों चार्जेस के बीच में मॉडिफाइड लेंथ कितने के इक्वल होगी, तो हम नया फोर्स का फॉर्मूला कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वो हमने ट्राई करनी है। तो उसके लिए हम ना आर्टिकल लिखते हैं, और वो हम लिखते हैं, आर्टिकल का नाम है equivalent, equivalent vacuum length. Equivalent vacuum length का क्या मतलब हुआ, हम सबसे पहले मान के चलेंगे कि सपोज करो हमारे पास दो चार्जेस, आ, हमारे पास दो charges small q and capital Q, मान लो कि एक्स डिस्टेंस पे वैक्यूम में रखे हुए हैं। कहां पे रखे हैं? वैक्यूम में। तो इनके ऊपर लगने वाला फोर्स कितना आएगा, one upon four pi epsilon naught Q Q upon X square. अब किसी ने तुमसे पूछा कि इन दो चार्जेस को हम मीडियम में कितना दूर रखें, ध्यान से सुनना, इन दोनों चार्जेस को मीडियम में कितना दूर रखें जिससे फोर्स की वैल्यू सेम आए, तो जिस डिस्टेंस पे रखेंगे उसको हम बोलेंगे equivalent length. What I am trying to say, मैं लाइन लिखवाता हूं, if these charges, if these charges are placed at distance x dash in medium, if these charges are placed at distance x dash in medium to get medium to get same force, to get same force as, as पहले दो चार्जेस को हमने कहां पे रखा था, हमने रखा था वैक्यूम में, और इनके बीच में फोर्स लग रहा था कितना, one upon four pi epsilon naught Q Q upon X square. अब सेम चार्जेस को हमने कहां पे रख दिया, मीडियम में, लेकिन सेम डिस्टेंस पे नहीं रखा, कहां पे रखा, एक्स डैश पे, और कहां रखा, मीडियम में। अब की बार फोर्स कितना आएगा, one upon four pi epsilon naught, क्या लिखना पड़ेगा, K Q Q upon X dash square. फिर एक लाइन लिखेंगे, if these two forces are same, if these two forces are same, then x dash, x dash is medium length and x is equivalent, equivalent vacuum length, equivalent vacuum length. समझने की ट्राई करो। इसका क्या मतलब हुआ कि अगर हम दो चार्जेस को या तो x distance पे वैक्यूम में रख दें या उन्हीं दो चार्जेस को x dash distance पे मीडियम में रख दें, दोनों केसेस में फोर्स की वैल्यू सेम आएगी। इसीलिए हम इन लेंथ को क्या बोलेंगे आपस में, इक्विवेलेंट लेंथ। तो अगर फोर्स की वैल्यू सेम आ रही थी तो हम यहाँ पे रिलेट करेंगे और क्या लिखेंगे, one upon four pi epsilon naught Q Q upon X square that equal to one upon four pi epsilon naught K Q Q upon X dash square. देखो सारा कुछ कैंसिल हो रहा है, रिलेशन क्या आ रहा है हमारे पास, रिलेशन आ रहा है X square equal to K into X dash square, या फिर हम क्या बोल सकते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं X dash equal to X by root K. इसका क्या मतलब हुआ, what is this X dash? X dash is medium length equal to vacuum length divided by K. I think आपको क्लियर हो गया होगा। मतलब दो चार्जेस को या तो मीडियम में रखें या दोनों चार्जेस को वैक्यूम में रखें, फोर्स का रिलेशन सेम आएगा। सॉरी यहाँ पे के आना, रूट के आना था, फोर्स की वैल्यू सेम आएगी और हम इस हिसाब से रिलेट कर सकते हैं। जैसे कोई आपसे एक छोटा सा एग्जाम्पल पूछे इसी फॉर्मूले पे based example, two charges, two charges are placed in vacuum at distance 10 meter, at distance 10 meter. Find distance between charges in a medium of dielectric constant 16 to have same force. To have same force. Two charges are placed in vacuum at distance 10 meter. Find distance between charges in a medium of dielectric constant 16 to have same force. इसका क्या मतलब हुआ? What is, what is, what is 10 meter? 10 meter is the vacuum length. Vacuum length. K is how much? 16. हमने निकालना क्या है? हमने निकालना है वैक्यूम लेंथ तो हमें गिवन है. We have to calculate this medium length. We have to calculate this medium length.
is equal to how much? अभी अभी हमने रिलेशन निकाला था, relation was medium length equal to vacuum length divided by root K, that was 10 divided by root 16, that was 10 divided by 4 metre. 10 divide by 4 या 5 बाई 2 या 2.5 मीटर। इसका मतलब अगर हम दो चार्जेस को वैक्यूम में 10 मीटर दूर रखें या मीडियम में 10 by <clears throat> sorry 10 by 4 metre दूर रखें, दोनों केसेस में फोर्स का फॉर्मूला या फोर्स की वैल्यू सेम आनी चाहिए। I think इतना क्लियर है आप लोग को। तो अब हम उसी को दोबारा आगे बढ़ाते हैं। So we can say that these are charges in medium at distance A. अगर कोई हमसे बोले these are charges in vacuum और इनके बीच का डिस्टेंस अब की बार होगा ए डैश, और कोई हमसे पूछे कि ए और ए डैश में क्या रिलेशन होगा जिससे फोर्स दोनों के ऊपर सेम लगे, फोर्स दोनों के ऊपर सेम लगे, तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे सर मीडियम लेंथ, याद करो बेटा, आप बोलोगे medium length is equal to vacuum length divided by root K. What is medium length? A. What is vacuum length? A dash divided by root K. So what is A dash? A dash is A root K. आपको क्लियर हो रहा है? इसका मतलब हम इस हिसाब से आपस में इनको रिलेट करके कैलकुलेट कर सकते हैं। अब दोबारा हमारा आर्टिकल फिर से शुरू होता है। हमारे पास दो charges Q1, we have Q2, इनके बीच में मीडियम, मीडियम का थिकनेस टी, दोनों चार्जेस के बीच का separation R, dielectric constant K। इस पूरे, पूरे डायग्राम में, आ, मीडियम लेंथ कितना है? Medium length equal to T. This length, this length can be converted into vacuum length as, as याद करो, as medium length equal to vacuum length divided by root K. तो यहां पे वैक्यूम लेंथ कितनी आएगी? यहां पे आएगी vacuum length is equal to root K times medium length, and medium length कितना है? टी के बराबर है। अंडरस्टैंड करो मैं क्या दिखाने की ट्राई कर रहा हूं। मैं आपको यह दिखाने की ट्राई कर रहा हूं कि टी थिकनेस का मीडियम, टी थिकनेस का मीडियम वैक्यूम के इक्विवेलेंट होगा। कितने वैक्यूम के इक्विवेलेंट होगा? रूट के इंटू टी के इक्विवेलेंट होगा। तो इस वाले केस में जब दो चार्जेस Q1 and Q2 के बीच में हमने एक मीडियम भरा है जिसकी थिकनेस होगी टी के बराबर, ये आर के बराबर होगा। ऐसे केस में हम लिख सकते हैं कि vacuum length is equal to how much? R minus T. ध्यान से देखो, टोटल डिस्टेंस चार्जेस के बीच का is how much are, उसमें टी क्या चीज है? मीडियम। Are में से टी सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बाकी कितना बच जाएगा? R minus T. So what is R minus T? R minus T is vacuum length. और जो, जो आपको ये वाला दिया हुआ है, ये वाला, ये कौन सा लेंथ है? मीडियम लेंथ है। हम इस लेंथ को किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं? वैक्यूम में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो this vacuum length equal to this plus T root K, जिसमें से R minus T is what? R minus T वो लेंथ है जो अभी ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है, और टी रूट के क्या है? टी रूट के है जो टी थिकनेस का मीडियम है। इस मीडियम को जब हम वैक्यूम में कन्वर्ट करते हैं, पीछे फॉर्मूला दिया हुआ है, जब हम वैक्यूम में कन्वर्ट करेंगे तो इक्विवेलेंट वैक्यूम कितना आएगा? इतना आएगा। सो ये ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है और ये कन्वर्टेड है। किससे कन्वर्टेड है? मीडियम से कन्वर्टेड है। तो अब की बारे में हम क्या मान के चल रहे हैं? दोनों चार्जेस के बीच में, आ, मीडियम मान के चल रहे हैं कि केवल वैक्यूम मान के चल रहे हैं? We are considering only vacuum. तो ऐसे केस में फोर्स का फॉर्मूला आएगा one upon four pi epsilon naught. ध्यान रखो मैंने केवल एप्सिलॉन not लिखा क्योंकि हम क्या मान रहे हैं? वैक्यूम। और यहाँ पे क्या लिखेंगे? Q one Q two upon R minus T plus T root K whole square. अभी इस फॉर्मूले में मैंने क्या करा, मैंने इस फॉर्मूले में मीडियम को वैक्यूम में कन्वर्ट कर दिया। आप उल्टा भी कर सकते हो, आप वैक्यूम को मीडियम में कन्वर्ट कर सकते हो, फिर फॉर्मूला लगाओगे तब भी सेम आंसर आएगा। लेकिन जब तुम वैक्यूम को मीडियम में कन्वर्ट करोगे तो इस जगह one upon four pi epsilon naught नहीं लिखोगे, क्या लिखोगे? One upon four pi epsilon naught K, then आप सॉल्व करोगे। ऐसा करते हैं हम इसके केसेस लिखते हैं। हमारे पास जो फॉर्मूला अभी अभी आया that F equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R minus T plus T root K, हम इसको चेक करें कि ये सही है कि गलत है। So we have now case one, case one complete vacuum. Complete vacuum का क्या मतलब हुआ? कंप्लीट वैक्यूम का मतलब हुआ T is how much, T is how much? Zero, क्योंकि कंप्लीट वैक्यूम होगा तो मीडियम होगा नहीं, मीडियम नहीं होगा, इसका मतलब क्या हुआ? टी की वैल्यू कितनी आएगी? Zero. What is F? One upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. यही तो होता था। When two charges Q1 and Q2 were placed at distance r in vacuum, then formula becomes 1 upon 4 pi epsilon naught Q1 Q2 upon r square. यही होता था, यही आ रहा है। Case two, case two, case two is complete medium. Complete medium, अगर ये पूरी तरह से मीडियम होगा तो हम क्या करेंगे? अगर ये पूरी तरह से मीडियम होगा तो हम लोग बोल सकते हैं कि चार्जेस के बीच का जितना भी सेपरेशन है, चार्जेस के बीच का जितना भी सेपरेशन है उस पूरे में मीडियम है, इसका मतलब आर और टी सेम होंगे। मीडियम पूरे में भरा है तो आर इक्वल टू टी आएगा। तो ऐसे केस में जो फोर्स का फॉर्मूला आएगा that would be one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R minus T, पहला वाला फैक्टर खत्म हो जाएगा और दूसरे वाले फैक्टर में टी की जगह हम आर रख देंगे, मतलब यहाँ पे आएगा R minus R plus T की जगह मैंने आर रख दिया, आर रूट के का होल स्क्वायर। हर जगह मैंने टी की जगह आर रख दिया। इसको देखें, आर में से आर कैंसिल हो गया और यहाँ पे रूट के का स्क्वायर के आ जाएगा, तो वैल्यू कितनी निकल के आएगी? वैल्यू आएगी force equal to one upon four pi epsilon naught K Q one Q two upon R square. This is the formula. So हमारे पास फाइनल फॉर्मूला क्या आया? अल्टीमेट फॉर्मूला अगर आपको याद रखना है, लेट से आपको डेरिवेशन याद नहीं रखना, आपने केवल फॉर्मूला याद रखना, तो आप क्या याद रखोगे? ये हमारे पास मीडियम, ये सेपरेशन are, medium का thickness T, dielectric constant K. In this case force formula is one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R minus T plus T root K क्या whole square. This is the, the final formula we can get the force between two charges. तो हम एक डिफरेंट टाइप ऑफ आर्टिकल देख रहे हैं जिसका नाम है electric field due to variable charge distribution. हम एग्जामिन करते हैं पहला केस। Let us सी कि हमारे पास एक रिंग है और हमने इसके पहले वाले आर्टिकल्स में क्या देखा था कि अगर रिंग पे चार्ज होगा ना ऐसे कुछ, और कोई हमसे बोले कि सेंटर पे कितनी फील्ड आएगी, तो हमें अच्छे से मालूम है, हम बहुत सारा डिस्कशन कर चुके हैं, नेट फील्ड कितनी आएगी, जीरो आएगी। लेकिन ये कब आएगी? जब चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा? चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म होगा। आप इमेजिन करो कि ये सेंटर है और सेंट्रल लाइन से किसी फाई एंगल पे ये वाला पॉइंट है और इस पे लीनियर चार्ज की डेंसिटी है lambda equal to lambda naught cos phi. इसका मतलब आपको समझ आ रहा है, lambda equal to lambda naught cos phi का क्या मतलब हुआ? जैसे जैसे फाई चेंज होगा वैसे वैसे लेमडा चेंज होगा। जब हम बात करेंगे इस वाले पॉइंट की, यहाँ पे फाई कितना आएगा? जीरो आएगा। लेमडा की वैल्यू कितनी? Lambda naught. अगर हम यहाँ की बात करते हैं, यहाँ फाई कितना आएगा? 90 डिग्री। लेमडा कितना होगा? जीरो। फिर लेमडा उस हिसाब से इधर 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 सब जगह सेम आएगा कि डिफरेंट आएगा? सब जगह डिफरेंट डिफरेंट आएगा। अब हमें कैलकुलेशन करना है कि कितनी electric field आएगी और कैसे आएगी, क्या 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 नहीं होगा। तो तुम सबसे पहला काम क्या करोगे? तुम बोलोगे सर लेमडा सब जगह सेम नहीं है। अगर लेमडा सब, सब जगह सेम नहीं होगा तो हम क्या कंसीडर करेंगे कि हम किसी फाई एंगल पे, जहाँ जो सिचुएशन हमें दिख रही फाई एंगल पे जाएँगे, एक छोटा सा चार्ज कंसीडर करेंगे, इतना छोटा, और वो एक छोटा सा एंगल बनाएगा कितना, डी फाई के बराबर। तो इस छोटे से पॉइंट पे जो चार्ज होगा वो होगा D Q and that equal to lambda into D L. D L मतलब क्या होगा, उस रिंग का लेंथ होगा। और हम दोबारा से क्या लिखेंगे, D Q equal to lambda into D L. D L का मतलब R into D phi. Lambda is equal to lambda naught cos phi, into R into d phi is d Q. हमारे पास लेमडा आ गया किसके फॉर्म में, सॉरी डी क्यू किसके फॉर्म में आ गया, फाई के फॉर्म में। अब अगर हमारे पास चार्ज यहाँ पे होगा तो इसकी वजह से सेंटर पे ELECTRIC FIELD कैलकुलेट करनी हो तो वो किधर आएगी, वो इस डायरेक्शन में आएगी और वो कितनी होगी, डी ई होगी। And how much is D E, D is K D Q upon R square, that is K by R square. क्या वैल्यू आएगी, lambda naught into R into cos phi into क्या लिखेंगे हम, डी फाई। आई थिंक इतना क्लियर हो रहा है। एक आर चाहे तो हम कैंसिल कर सकते हैं यहाँ पे, तो हमारे पास वैल्यू कितनी बन जाती है, हमारे पास वैल्यू बन जा रही है, हम यहाँ पे लिखेंगे D E is equal to K lambda upon R into cos phi into d phi. This is what the electric field. अभी हम क्या करेंगे, ELECTRIC FIELD के दो कंपोनेंट आएँगे और हम लोग कंपोनेंट निकालेंगे ये फाई, तो इधर आएगा डी ई का कितना कंपोनेंट, डी ई का कॉस फाई, और इधर कितना कंपोनेंट आएगा डी ई का साइन फाई। देखो हमारे पास दो मेथड होंगे हमेशा। एक मेथड होगा हम सीधा सीधा सोल्यूशन निकालें। कैसे सोल्यूशन निकालें, हमने डी ई निकाल लिया, हम डी ई का पहले कॉस फाई निकाल के उसको सॉल्व करें, डी ई का साइन फाई निकाल के उसको सॉल्व करें। हमारे पास एक मेथड तो ये होगा, या हमारे पास दूसरा मेथड पता क्या होगा, दूसरा मेथड होगा थोड़ा दिमाग तो लगा लें कम से कम, कहाँ पे किस तरह का चार्ज होगा, तो दिमाग लगाते हैं। दिमाग लगाएँगे तो हमें क्या मिलेगा, मैं दिखाता हूं आपको। यहां पे फाई जीरो, लेमडा की वैल्यू पॉजिटिव और मैक्सिमम। जैसे जैसे हम ऊपर जाएँगे लेमडा कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है। यहां लेमडा कितना आएगा, जीरो। एंड सिमिलरली यहां भी लेमडा कितना आएगा, जीरो। इतना बात आपको क्लियर हो रहा है। तो पता आप क्या देखोगे, आप ये देखोगे कि सर, आ, यहां पे मैक्सिमम था लेमडा, यहां जीरो है, यहां जीरो है। अच्छा यहां की बात करें, यहां पे फाई की वैल्यू कितनी आएगी, 180, एंड कॉस 180 कितना होता है, माइनस वन। इसका मतलब यहां भी लेमडा मैक्सिमम आएगा लेकिन नेगेटिव में। इसका मतलब हमें क्या दिखाई दिया, अगर हम इस पूरे रिंग को दो पार्ट में डिवाइड करें तो राइट साइड वाले पे पॉजिटिव होगा और लेफ्ट साइड वाले पे नेगेटिव होगा। मैं फिर दिखाता हूं, यहां सबसे ज्यादा लेमडा होगा लेकिन पॉजिटिव में, यहां सबसे ज्यादा लेमडा होगा लेकिन नेगेटिव में। यहां लेमडा कम होगा तो यहां भी तो लेमडा कम होगा। इसका मतलब जो राइट वाला राइट हाफ रिंग दिख रहा है ना, राइट हाफ रिंग में इस सेंट्रल पॉइंट पे सबसे ज्यादा लेमडा और यहां पे सबसे कम या जीरो, और लेफ्ट हैंड साइड वाले में भी सेम होगा। इसका मतलब हमें थोड़ा थोड़ा तो अंदाजा लग रहा है। अंदाजा क्या लग रहा है कि इस वाले पे प्लस चार्ज आएगा और इस वाले पे माइनस चार्ज आएगा, और ELECTRIC FIELD हमेशा कहां से कहां होती है, प्लस से माइनस की तरफ होती है। इसका मतलब नेट ELECTRIC FIELD किस डायरेक्शन में आएगी, आपका दिमाग क्या काम करता है, नेट ELECTRIC FIELD इस डायरेक्शन में आएगी। यहां पे कोई भी ELECTRIC FIELD आने वाली नहीं है। अननेसेसरली डी साइन थीटा को सॉल्व करके देख लो, ट्राई करके देख लो, आंसर जीरो आएगा, क्योंकि इधर कोई कंपोनेंट आने वाला है ही नहीं। जहां कंपोनेंट आना नहीं है उसको सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। तो बेसिकली हमने किसको सॉल्व करना है, हमने सॉल्व करना है इसको।
ध्यान से देखो डी की वैल्यू कितनी आ रही है, K lambda upon R cos phi d phi, और डी नेट कितना आएगा, डी कॉस फाई। तो अगर हम वैल्यू लिखते हैं तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं D E net is equal to what, D E cos phi, and what was D? D was K lambda upon R into cos phi into d phi, it was D E, साथ में क्या आएगा, कॉस फाई। बहुत बढ़िया। अच्छा, अब इसको हम क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे के लैम्डा अपॉन आर, अंदर क्या बच जाएगा, cos square phi into d phi. बच्चों को समझ में आ गया, शायद आ गया। यहाँ पे आएगा D E net. I am, uh, hopeful कि आपको समझ में आ गया होगा। अब हमने इसको करना है सॉल्व बेटा, लेकिन इसको सॉल्व करने से पहले कॉस स्क्वायर डी फाई का इंटीग्रेशन हम जानते नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम इसको टू थीटा के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। हम एक फॉर्मूला जानते हैं शायद, cos two phi equal to क्या लिखते हैं, two cos square phi minus one. अच्छा, इसको हम क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे cos two phi plus one divided by two is equal to क्या आएगा, कॉस स्क्वायर फाई। अभी हम ट्रिग्नोमेट्री की बात कर रहे थे, फॉर्मूला हमें पता चल गया। अब हम क्या करेंगे, इस वाले फॉर्मूले की वैल्यू ऊपर डालेंगे और हमारे पास क्या, क्या वैल्यू निकल के आएगी, हमारे पास वैल्यू निकल के आएगी ई नेट या डी ई नेट, क्या लिखेंगे हम, K lambda upon R, cos square phi को क्या लिखेंगे, one plus cos two phi, साथ में आएगा d phi divided by two. एक बार चेक कर लो, एक बार चेक करो, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ लिखा है के लैम्डा बाई are, हम लोगों ने वहां लिख दिया के लैम्डा बाई are, यहाँ लिखा है cos square phi, cos square phi की वैल्यू कितनी आएगी, one plus cos two phi divided by two, साथ में आएगा d phi. So this is the value. Now we take, कुछ चीजें बाहर निकल सकती हैं इंटीग्रेशन से, तो हम क्या करेंगे, के लैम्डा अपॉन टू आर, यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे आएगा one plus cos two phi, साथ में आएगा d phi, and this is something D E net integrate. इतना क्लियर हो गया। अब हम रखेंगे लिमिट। लिमिट कहां से कहां तक रखोगे आप, अंडरस्टैंड करो। लिमिट रखेंगे सिंस हमारे पास पूरा का पूरा रिंग है, मतलब we are considering that whole ring is there, तो फाई वेरी कहां से कहां तक करेगा, जीरो से लेके टू पाई तक। So we will integrate from zero to two pi, और ये आएगा जीरो टू डी नेट, मतलब ये वैल्यू आ जाएगी E net equal to K lambda upon two R into d phi का इंटीग्रेशन क्या आएगा, phi plus cos two phi का इंटीग्रेशन क्या आएगा, sine two phi divided by what, two, zero से लेके कितना, टू पाई तक। I think clear हो रहा है आपको। And that value is K lambda upon two R, phi की जगह आएगा टू पाई प्लस फाइव की जगह रखोगे टू पाई तो आएगा sine four pi, sine four pi zero होता है, साइन जीरो भी जीरो होता है, इसका मतलब ये वाली वैल्यू हमें क्या मिलने वाली है, जीरो मिलने वाली है। यहाँ से आंसर कितना आएगा, K lambda pi divided by R is what, is E net. तो हमारे पास ये आंसर निकल आया ई नेट का कि हम लोग आ, कैसे कैलकुलेट करेंगे नॉन यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग के केस में। और ये नॉन यूनिफॉर्मली चार्ज का जो फंक्शन है वो बहुत तरह के हो सकते हैं। मैंने आपको एक तरह का फंक्शन करवाया, there can be function of different types. ठीक है बेटा, ऐसा करते हैं हम सेम आर्टिकल को एक और करते हैं। अभी हम बात करते हैं non uniformly charged sphere. We talk about non uniformly charged sphere. हमारे पास एक स्फीयर है जो कैसा है, नॉन यूनिफॉर्मली चार्ज्ड है। इमेजिन करो ये वाला स्फीयर है, इस पे चार्ज दिया हुआ है और एक ऐसा है यूनिफॉर्म है कि नॉन यूनिफॉर्म है, नॉन यूनिफॉर्म है, मतलब सब जगह चार्ज की वैल्यू सेम सेम नहीं दी हुई है। ठीक है, और कोई हमसे बोलता है कि ये सेंटर है, सेंटर से यहाँ पे ELECTRIC FIELD बताओ at some distance let say x, इस वाले पॉइंट पे ELECTRIC FIELD बताओ। अगर तो ये यूनिफॉर्म होगा तो हम एक लाइन में सॉल्व कर पाएंगे। कैसे करेंगे, एक्स, एक्स रेडियस का एक गॉसियन सरफेस बनाएंगे, इसकी डेंसिटी गिवन होगी और हम सीधा सीधा सॉल्व करेंगे, आंसर आएगा। लेकिन अगर ये नॉन यूनिफॉर्मली होगा, नॉन यूनिफॉर्मली का मतलब हुआ हम लिख सकते हैं इसमें density, density rho equal to two x square, जहां पे x is distance from C, जहां पे सी क्या है, सेंटर है, मतलब डेंसिटी क्या है, rho equal to two x square. ध्यान से देखो, जैसे जैसे एक्स बढ़ रहा है, जैसे जैसे एक्स बढ़ रहा है वैसे वैसे रो की वैल्यू बढ़ रही है। इसका मतलब सेंटर के पास रो की वैल्यू जीरो है और जैसे जैसे दूर जा रहे हैं वैसे वैसे रो बढ़ते चला जा रहा है। और कोई बोले कि एक्स डिस्टेंस पे, कोई हमसे बोलता है कि एक्स डिस्टेंस पे क्या निकालो, ELECTRIC FIELD कैलकुलेट करो, डेंसिटी ऐसे गिवन है, और कोई हमसे बोलता है find electric field inside sphere at distance x। अगर हमने क्या करना है, स्फीयर के अंदर कितने डिस्टेंस पे, एक्स डिस्टेंस पे क्या कैलकुलेट करना है, ELECTRIC FIELD कैलकुलेट करनी है। क्या करेंगे हम, हम एक काम करेंगे कि हम एक गॉसियन सरफेस बनाएंगे। बना लिया हमने ऐसे गॉसियन सरफेस बना लिया। अब हम क्या लिखेंगे, अब हम लिखेंगे E dot D A, Is equal to Q in upon epsilon. ऐसे ही करेंगे ना। अब क्यू इन कैसे निकालेंगे? क्यू इन निकालना बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अगर इस स्फीयर में रो की वैल्यू सब जगह सेम होती, बेटा मैंने क्या बोला, अगर रो की वैल्यू हर जगह सेम होती तो हम एक बार में निकाल पाते, एक लाइन में कैलकुलेट कर सकते थे। रो यहाँ पे क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है। तो क्यू निकालने का या क्यू इन निकालने का तरीका क्या है? क्यू इन निकालने का तरीका है कि हम एक बार में पूरा चार्ज कैलकुलेट नहीं कर पाएँगे। तो हम क्या कर रहे होंगे, हम करेंगे कि मैं इसका एक दूसरा डायग्राम बनाता हूं। तो हम क्या करेंगे, ये हमारा स्फीयर था, हम यहां से एक्स दूर जाएंगे और एक स्फेरिकल शेल बना लेंगे ऐसे, और इसकी थोड़ी सी थिकनेस ले लेंगे, कितनी, इतनी थोड़ी सी, और ये थिकनेस कितनी होगी एक्चुअली, ये डी एक्स होगी। हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि रो सब जगह सेम है कि अलग अलग है? अलग अलग है तो एक लाइन में कर पाएंगे कि मल्टीपल लाइन में करेंगे? मल्टीपल लाइन में करेंगे। इस पे चार्ज कितना आएगा, डी क्यू, डी क्यू कितना होगा, rho into D V. Rho की वैल्यू कितनी थी, two x square into D V. सोचो डी वी कितना होगा, डी वी होगा इस वाले शेल का, इस वाले शेल का एरिया, ये वाला एरिया मल्टीप्लाइड बाई ये वाली थिकनेस। एरिया कितना होगा, एरिया होगा four pi x square. So we have this d V equal to four pi x square, साथ में क्या आएगा, d x is what, d Q. ये डी क्यू आ गया। डी हमने क्यू, हमने निकालना क्या था वहां पे, क्यू एन। क्यू एन मतलब कौन सा वाला चार्ज हमने निकालना था, वो सारा चार्ज जो कहां पे होगा, एक्स रेडियस में होगा। मतलब ये सारा चार्ज निकालना है हमने, ये सारा। ये सारा कैसे निकलेगा, ये तो अभी डी क्यू निकला। हम इंटीग्रेट करेंगे कहां से कहां तक, सेंटर से लेके एक्स तक, आर तक करेंगे कि एक्स तक करेंगे, एक्स तक करेंगे। तो जब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे ना ऐसे, है ना बच्चा, ऐसे करेंगे तो डी क्यू का तो क्यू हो जाएगा इक्वल टू टू बाहर, फोर पाई is also बाहर, अंदर क्या बचेगा, x four into d x. Integrate कहां से कहां तक करेंगे, जीरो से लेके एक्स तक। तो हमारे पास क्यू की वैल्यू कितनी आएगी, eight pi into x power five divided by five. ये हमारे पास चार्ज निकल आएगा, है ना। चार्ज निकल आएगा कितना, eight pi into S x power five divided by five. ये क्यू एन आ गया। तो अब हमारे पास वो फॉर्मूला था, अब याद करो हमारे पास फॉर्मूला क्या था, formula was E dot D A cyclic integral equal to Q in upon epsilon, जहां पे क्यू इन का मतलब क्या था कि एक्स रेडियस में लाई करने वाला कितना चार्ज होगा। तो एक्स रेडियस में, अच्छा एक और चीज है, इनके बीच में तो जीरो होगा, हमें अच्छे से मालूम है चार्ज इधर इधर सारे जगह है, तो इसमें से ELECTRIC FIELD बाहर निकलेगी ई, और यहाँ पे जो एरिया होगा वो भी इधर ही होगा डी ए, दोनों के बीच में एंगल कितना आएगा, जीरो आएगा, तो रिलेशन कितना आएगा, E D A cos zero equal to Q in. Q in is what? Eight pi x five by five upon epsilon. अच्छा एक और चीज़ है, ई यहाँ पे सब जगह सेम होगा, इधर सब जगह ई की वैल्यू सेम आएगी ना, सब जगह सेम आएगी, तो हम क्या करेंगे, बाहर निकाल लेंगे। ई को जब बाहर निकालोगे तो ई बाहर आ गया, यहाँ पे क्या आएगा, D A is equal to eight pi x five upon five epsilon. Clear है? और यहाँ पे जो वैल्यू आएगी डी ए की, वो डी ए कितना आएगा, डी ए आएगा, डी ए कौन सा वाला एरिया है, डी ए है उस सर्कुलर रिंग का एरिया जो हमें सामने दिख रहा है, तो उसकी जब वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे तो वो निकल के आएगा four pi x square. So हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी finally E into D A का integration A that is four pi x square and right hand side में क्या लिखा था, eight pi x five divided by five epsilon. यहां से जब हम ई को कैलकुलेट करेंगे तो देखो एक एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, two pi, four pi cancel हो गया, तो यहाँ पे क्या बचेगा, two x cube divide by five epsilon is electric field. ये कहाँ पे आ रही है electric field? Electric field आ रही है अंदर एट सम डिस्टेंस। कोई बोले at centre, at C, at C electric field is zero, कारण सी पे एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आएगी। कोई बोलता है on surface, on surface, surface पे एक्स की वैल्यू कितने के बराबर होगी, आर, जहां पे आर क्या चीज है उसका रेडियस है, और ई इक्वल टू कितना आएगा, टू, क्या लिखेंगे हम, R cube upon five epsilon. कोई हमसे कहता है बाहर निकालो, if somebody says कि बाहर निकालो, मतलब इसकी वजह से इधर निकालो, इधर यहां पे आउटसाइड, तो हमें अच्छे से मालूम है कि आउटसाइड पॉइंट्स के लिए स्फीयर कैसे बिहेव करता है एज पॉइंट चार्ज, और वैल्यू कितनी आएगी, K Q upon x square. आप क्यू कैसे कैलकुलेट करोगे, क्यू कैसे कैलकुलेट करोगे? क्यू कैलकुलेट करने के लिए हमें डी क्यू को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। आपको याद होगा अभी अभी हमने डी क्यू निकाला था, पीछे लिखा था D Q was rho into D V, वहां बैक में लिखा हुआ है, आप, मैंने अभी पढ़ाया, आप दोबारा देख सकते हैं। आप इसको इंटीग्रेट करोगे कहां से कहां तक, जीरो से लेके आर तक। उससे क्या निकल आएगा, टोटल चार्ज निकल आएगा। कहां पे निकलेगा, इस वाले स्फीयर पे। उस टोटल चार्ज की वैल्यू को उठा के अगर हम यहां पे प्लेस करेंगे, I mean at this place if we place this value यहां पे, तो क्या कैलकुलेट हो जाएगा, तो ई कैलकुलेट हो जाएगा। कहां पे, इनसाइड के आउटसाइड, आउटसाइड। सो हम क्या निकालना सीखे अभी कि नॉन यूनिफॉर्मली चार्ज स्फीयर की वजह से उसके अंदर किसी पॉइंट पे और बाहर किसी भी पॉइंट पे ELECTRIC FIELD कितनी आती है, ये हमने अभी पढ़ा। I think आप लोग को इतना समझ में आ गया होगा। इस पे बेस्ड आप अच्छे लेवल की बुक्स करें सॉल्व, उसमें जो न्यूमेरिकल मिलते हैं आप करेंगे, आप इन कंसेप्ट को अप्लाई करें तो आपसे सारे न्यूमेरिकल सॉल्व होंगे। Thank you so much.